हेलो फ्रेंड्स, मैं Akanksha, cook with akansha style के किचन में आपका बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे मठरी। जी, मैदे की मठरी तो आपने मार्केट से बहुत बार खाई होगी, लेकिन आज हम बनाएँगे गेहूँ की आटे की मठरी, जो कि खाने में खास्ता तो है ही। अगर इस ट्रिक के साथ आप मठरी बना लिए तो आप बार बार यही खाना पसंद करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में एक कटोरी गेहूँ का आटा लेंगे, वन टीस्पून अजवाइन डालेंगे, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर जिसे मैंने दरदरा ही कूट ली थी, इसे डाल देंगे। कसूरी मेथी को हाथों से ही क्रश करते हुए डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। टू टेबल स्पून घी डालेंगे। और सभी को हाथों से ही पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये बंध रहा है, तो घी हमने परफेक्ट ही डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी देते हुए इसे गूंद लेंगे। इसे रोटी की डो से थोड़ा सा सख्त गूंदेंगे तो मठरी है ना बहुत ही खास्ता बनेगी। इसमें मैंने नॉर्मल पानी ही यूज़ किया है। तो इसे गूंद लेते हैं। तो ये देखिए डो मैंने रेडी कर लिया है। तो डो एकदम सख्त है। तो इसकी छोटे छोटे लोई तैयार कर लेते हैं। जैसे रोटी के लिए डो तैयार करते हैं ना, सेम वैसे ही आपको लोई तैयार कर लेना है। सूखा मैदा लगा करके बेल लेते हैं। जैसे रोटी के लिए बेलते हैं ना, सेम उतना ही पतला आपको बेल लेना है। और जितने भी रोटी तैयार करेंगे ना, सब एक ही साइज़ का कीजिएगा, क्योंकि मठरी बना रहे हैं ना लेयर वाली, तो एक ही साइज़ का होना चाहिए। तो बस इस तरीके से और भी बेल लेते हैं। एक रोटी के ऊपर पहले घी लगा लेंगे। मैं घी को ब्रश की सहायता से लगा रही हूँ। आप घी के जगह पे रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन घी से ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। इस तरीके से पूरे में मैंने लगा लिया है। फिर इस पर मैदे से डस्ट करेंगे। जी फ्रेंड्स, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आटे से बिल्कुल डस्ट मत कीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि मठरी की जो लेयर है ना, वो नहीं खुलेंगे, चिपक जाएँगे। फिर सेकेंड रोटी भी इस तरीके से ऊपर रख देंगे। बेलते समय इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि सब बराबर ही बेलिएगा। फिर उसके ऊपर घी लगा देंगे पूरी इस तरीके से साइड साइड से भी।
फिर मैदे से डस्ट करेंगे, फिर इसके ऊपर एक रोटी रखेंगे। देखिए मैं कितना पतला बेली हूँ, बस सेम आपको वैसे ही पतला बेल लेना है। तो ये प्रोसेस इसी तरीके से फिर से कर लेंगे। एक बार आप ये मठरी खा लिए ना तो आप मैदा का भूल जाएँगे, इसलिए आप इस एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मैदे से डस्ट कर लेंगे। फिर इस पॉइंट से आपको मोड़ लेना है और दबाते हुए इसको रोल बना लेना है। तो नज़दीक नज़दीक ही इसको मोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ये थोड़ा मोटा हो गया है तो रोल करते हुए इसे थोड़ा पतला कर लेंगे। देखिए इस तरीके से पतला कर लेंगे। तो रोल कर लिए हैं। अब नाइफ़ की सहायता से दोनों साइड से कट कर लेंगे ताकि शेप अच्छा आए और इसे ज़्यादा मोटा नहीं कट करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से सारे कट कर लिए हैं। एक मठरी को इस तरीके से हाथों से ही घुमाते हुए इसका गोल शेप दे देंगे और इसे प्रेस कर देंगे। तो मठरी ऐसे ही मैं तैयार कर लेती हूँ। सूखा मैदा लगाकर इसे हल्के हाथों से ही बेल लेंगे मठरी के साइज़ का। ये देखिए सारी मठरी बेल लिए हैं। ऑयल को मीडियम फ्लेम पे ही गरम किए हैं तो धीरे धीरे मठरी को ऑयल में डालेंगे और फ्लेम को लो कर देंगे। जैसे आप निमकी फ्राई करते हैं ना लो फ्लेम पे, बस वैसे ही करना है। इससे क्या होगा कि मठरी के लेयर भी अच्छे से खुलेंगे और आपका मठरी भी बहुत ही खास्ता तैयार होगा। आप चाय के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं, कहीं ट्रेवलिंग के लिए जा रहे हैं वहाँ भी बना के ले जा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। मठरी ऊपर आने लगी है तो अलट पलट कर इसे गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। मठरी गोल्डन फ्राई हो गई है, अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से सारे मठरी को फ्राई कर लेते हैं।
तो मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए।
उम्मीद करती हूँ कि लेयर वाली मठरी की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो एक लाइक कर दे, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करें। Bye and take care.